Hello friends, welcome back to my channel Busy Brush. मैं हूँ संगीता अवस्थी। फ्रेंड्स, मिनिएचर गार्डन की सीरीज़ में ये मेरा नेक्स्ट वीडियो है और आज का ये जो वीडियो है ये टोटली मेकिंग से रिलेटेड वीडियो है। अगर इससे पहले का पार्ट यानी पार्ट वन आपने नहीं देखा तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का video GANESHA GARDEN MAKING PART2 है और इसको बनाने में मैंने कौन-कौन सी टिप्स एंड ट्रिक्स का यूज़ किया है, क्या कबाड़ से जुगाड़ किए हैं और कौन-कौन सी चीज़ों को मैंने अलग से बाय किया है, उन सभी को मैं इसमें बताने वाली हूँ। फ्रेंड्स, एक बात और, GANESHA GARDEN को क्रिएट करने में मैंने फाउंटेन को भी आ, साथ में क्रिएट किया है और ये वाटर फाउंटेन काफ़ी ब्यूटीफुल लगता है किसी भी गार्डन को कॉम्प्लीमेंट करने में। तो इससे पहले मैंने और भी एक वाटरफॉल से रिलेटेड वीडियो क्रिएट किया है अपने चैनल पे, उसको आप लोगों ने काफ़ी प्यार दिया, उसके लिए आप लोगों को तहे दिल से शुक्रिया। आप में से अगर जिन लोगों ने उस वाटरफॉल का वीडियो नहीं देखा है तो लिंक मैं उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके वॉच कर सकते हैं उसको, वो काफ़ी ब्यूटीफुल बना है। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले एक बात कहूँगी कि अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को प्रेस कर दें और ऑल पर क्लिक कर लें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो बिना देर किए चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम गार्डन के लेआउट की। तो फ्रेंड्स, गार्डन का लेआउट मैंने स्मॉल स्टडी टेबल पर क्रिएट किया है और उसको मैंने ग्रास मैट और लीफ मैट से कवर किया है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, नीचे भी मैंने इसको फ्लोर को कवर किया हुआ है और आसपास भी मैंने इसको ग्रास मैट से कवर कर दिया है। यहाँ पे मैंने छोटे-छोटे प्लांटर्स को प्लेस कर दिया है ताकि ग्रास मैट स्टेबल रहे। आप देख सकते हैं बाहर का भी सीन आप देख सकते हैं, ये बालकनी के अंदर का सीन है और बाहर का सीन अभी आपने देखा। फ्रेंड्स, प्लांटर्स में मैंने मिनिएचर टॉयज़ को प्लेस किया है, ये काफ़ी ब्यूटीफुल लगते हैं। आप इन मिनिएचर टॉयज़ को किसी भी प्लांटर या अर्दन पॉट या किसी भी गमले में प्लेस कर सकते हैं, ये ब्यूटीफुल लगते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, ये मेरे पास एक मिट्टी का पॉट है जिसमें अक्सर थोड़ी बहुत मिट्टी अगर बच जाती है तो इसमें मैं रख देती हूँ, तो वही मैंने यूज़ किया है। और मिट्टी के पॉट को मैंने स्टैंड की तरह यूज़ किया है। उसके ऊपर मैंने एक सेरेमिक बॉल को यूज़ किया है। ये काफ़ी पुराना काफ़ी ओल्ड एक मेरे पास बॉल था जो बहुत टाइम से मेरे घर पे पड़ा हुआ था। ये इतना ओल्ड है कि आप देखेंगे तो आप सरप्राइज़ करेंगे। तो इसको मैंने एशियन पेंट से पेंट कर दिया है और साइड में मैंने, यानी अपर साइड में blue marker pen, permanent marker से मैंने आ, कुछ डिज़ाइनिंग करी है, आप देख सकते हैं। तो देखिए मैंने इसको पेंट किया हुआ था और मैं इस, मैंने इस पर ब्लू कलर से परमानेंट मार्कर से आ, कुछ डिज़ाइनिंग कर ली है, आप देख सकते हैं। ये इतना ब्यूटीफुल लगने लगा है पेंट करने के बाद कि आप सोच भी नहीं सकते कि ये कितना पुराना रहा होगा। ये देखिए मैंने पीछे इसको पेंट नहीं किया था, आप देख सकते हैं। इस तरह के पॉट्स आपको ओल्ड टाइम में मिलते रहे होंगे, आपने आपके घरों में भी होंगे, आपने देखा होगा। तो इसको मैंने पेंट करके रिन्यू कर दिया है। फ्रेंड्स, डिज़ाइनिंग के लिए मैंने ब्लू परमानेंट मार्कर का यूज़ किया है। आप चाहें तो कोई और कलर भी यूज़ कर सकते हैं, बट याद रखें कि परमानेंट मार्कर का ही यूज़ करें, इससे आपकी डिज़ाइनिंग रिमूव नहीं होगी। डिज़ाइन करने के बाद वार्निश करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स, इसी सेरेमिक बोल में हमें फाउंटेन क्रिएट करना है। तो आसपास मैंने इसकी ग्रीनरी को थोड़ा सा हाईलाइट किया है और मैंने इसमें आर्टिफिशियल मनी प्लांट क्रीपर को रैप कर दिया है आसपास बोल के, आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, उसके बाद हमें अपने मोटर को सेट करना है, जो कि फाउंटेन के लिए ये मोटर होगा। और इसके आसपास हमें आ, कुछ भी पेबल्स या स्टोन्स जो भी आपके पास हों उनको आप प्लेस कर सकते हैं। मेरे पास कुछ ओल्ड मार्बल पीस थे, मैं उन्हीं का यूज़ करूँगी। इसके बाद आप मोटर को देखें, ये ईज़िली जब भी आप इसमें वाटर फिल करेंगे किसी भी चीज़ में तो ये जो इनके नीचे फिक्स करने के लिए जो नॉब्स दिए हैं, इससे ये सेट हो जाता है और स्टिक हो जाता है। उसके बाद ये आप जो प्लग देख रहे हैं, इससे आप इसकी वाटर कैपेसिटी को और वाटर प्रेशर को हाई और लो कर सकते हैं। ये देखिए बटन इसके लिए दिया हुआ है। उसके बाद हम मोटर के ऊपर इस छोटे से पाइप को सेट कर देंगे, जिससे हमारा फाउंटेन क्रिएट होगा। फ्रेंड्स, ये मोटर मुझे 250 की पड़ी थी और इस ये लगातार चार घंटे तक वर्क कर सकती है। इससे ज़्यादा आप को इसे नहीं चलाना है। अगर आप चलाना चाहते हैं तो इसे गैप करके चलाएं। फ्रेंड्स, इस मोटर का स्पेसिफिक फीचर है इसका ऑटो चेंजेबल लाइट सिस्टम, जो कि लाइट्स को one by one step by step change करता रहता है। आप देख सकते हैं इसके लाइट इफ़ेक्ट्स काफ़ी ब्यूटीफुल लगते हैं जब ये रन करता है। फ्रेंड्स, मैंने फाउंटेन को मरमेड, स्टोन्स, पेबल्स, स्टारफिश और इन सारी चीज़ों से ब्यूटीफाई किया है। पिन फ्रॉक का भी यूज़ किया है। आप अपने अकॉर्डिंग इसको डेकोरेट कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, मूव करते हैं अब हम अपने नेक्स्ट डीआईवाई की तरफ, जो कि हम एक हार्प बनाने वाले हैं। इसको बनाने के लिए मैंने एक बॉक्स का लिड लिया है फूड कंटेनर का और एक हेयर बैंड का यूज़ किया है। आप देख सकते हैं इस तरह के हेयर बैंड्स आपके घर में भी होंगे। तो हेयर बैंड को मैंने एम सील से इसमें फ़िक्स कर दिया है और ऊपर से टेपिंग कर दी है ताकि ये इधर उधर हिले ना, मूव ना करे और डिसबैलेंस ना हो। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए मैंने इस पर क्ले कटर से कट करके कुछ फ्लावर्स को स्टिक कर दिया है। फ्रेंड्स, क्ले जो होती है वो सेल्फ एडेसिव होती है और उसको स्टिक करने के लिए आपको किसी भी ग्लू की ज़रूरत नहीं है, ये स्टिक हो जाएंगे। मैंने इसको ऐसे ही स्टिक किया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हेयर बैंड का एक कॉर्नर सेलेक्ट करके और उसमें मैंने कुछ स्टिक्स को फिक्स कर दिया है। तो फ्रेंड्स, हम स्टिक्स को अपनी जहाँ पे रखेंगे उसी जगह उसको किसी भी पतले से वायर से अच्छे से टाई कर देंगे। तो सबसे पहले हमें नीचे की तरफ टाई करनी है जहाँ पे हमारी सारी स्टिक्स एक जगह कलेक्ट हैं। उसके बाद में जहाँ पे हमारा हेयर बैंड नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है तो उसी डायरेक्शन में हमें वायर को भी ले जाना है। आप देख रहे होंगे आपको थोड़ा सा लाइट फ्लक्चुएट हो रही है, इस वजह से शायद सही से दिख ना रहा हो। तो इसको मैंने नीचे टाई कर दिया है। उसके बाद जो नीचे से हेयर बैंड ऊपर की तरफ जा रहा है और एक एक स्टिक के साथ हमें उसे टाई करते जाना है। फ्रेंड्स, अकेले मुझे टाई करने में थोड़ी दिक्कत आई, लेकिन अगर आप किसी के हेल्प लेके इसको ट्राई करेंगे तो काफ़ी ईजिली ये टाई हो जाएगा। एक काम आप और कर सकते हैं जो मैंने नहीं किया और मुझे बाद में लगा कि इसे करना चाहिए था, कि सारी स्टिक्स को नीचे रबर बैंड से आप एक जगह कलेक्ट करके उसको टाई कर लें, उसके बाद में उसके ऊपर वायर को टाई करें तो ये काम थोड़ा जल्दी हो सकता था। बट अब मुझे बाद में थोड़ा एक्सपीरियंस हुआ जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। फ्रेंड्स, उसके बाद नीचे जो लिड है इसको मैंने ग्रीन एक्रेलिक कलर से पेंट कर लिया है और अपर स्टिक्स को जो कि हेयर बैंड से ऊपर वाला पार्ट है उसको मैंने वाइट एक्रेलिक कलर से पेंट कर लिया है और फ्लावर्स को मैंने पिंक पर्ल कलर से पेंट कर लिया है। मिड पार्ट को हमें पेंट नहीं करना है फ्रेंड्स। तो ब्यूटीफुल हार्प के बाद हम मूव करते हैं अपने बर्ड फीडर की तरफ। तो उसके लिए हमें मिट्टी का एक दिया लेना है जिसके ऊपर पेटल्स को कट करके हमें साइड में रख देना है और मिड पार्ट में हमें एक चपाती के शेप में गोल पीस रखना है और इसको प्रेस करते जाना है। तो इसके बाद प्रेस करते हुए जब ये एक फ्लावर का शेप ले ले तो हमें इस पर कुछ कट मार्क को पेटल्स के ऊपर क्रिएट कर कट पैटर्न को क्रिएट करने के लिए आप क्ले मॉडलिंग टूल्स का भी यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, पेटल्स को क्रिएट करने के लिए मैंने क्ले कटर का यूज़ किया है। आप चाहें तो इसे हाथ से भी क्रिएट कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, मैंने इस तरह के क्ले कटर का यूज़ किया है। इसमें फोर पेटल्स हैं, इनको कट करके आप इधर उधर एजेस पे लगा सकते हैं। और मैंने दो बार फ्लावर को कट किया और आठ पेटल्स को मैंने यहाँ पे स्टिक किया है। और एक चीज़ और कि आप दिए को पहले ही से कलर कर लें। तो इस दिए को मैंने एक होम्योपैथिक की शीशी पे स्टिक किया है, यू कैन सी फ्रेंड्स। और इसको स्टिक करने के लिए मैंने अदर किसी भी ग्लू का यूज़ नहीं किया है, इसको मैंने क्ले से ही अटैच किया है। उसके बाद आप अपने अकॉर्डिंग चाहें तो इस पर कुछ भी फ्लावर पैटर्न या लीफ पैटर्न या क्रीपर का लुक इसे दे सकते हैं। मैंने क्रीपर को रैप करने जैसा लुक इस पर क्रिएट किया है, आप देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, बेस के लिए मैंने इसमें एक पेंट के डब्बे का लिड था, उसको नीचे से अटैच किया है और इसको भी मैंने क्ले से ही अटैच किया है, आप देख सकते हैं। और इसमें मैंने किसी भी अदर ग्लू का यूज़ नहीं किया है। तो शीशी का ये पेपर जो है वो अलग नहीं हो रहा था, रिमूव नहीं हो रहा था, तो मैंने एज it is इसको यूज़ कर लिया है। फ्रेंड्स, बर्ड फीडर बनाने के बाद इस बर्ड को मैंने कैसे क्रिएट किया है ये भी मैं आपको बताऊंगी। तो मैंने इस बर्ड को भी फेविक्रिल क्ले से ही क्रिएट किया है। तो मैंने राउंड शेप में थोड़ी सी क्ले ले ली है। आ, इसको हमें बर्ड फीडर के हाइट के अकॉर्डिंग ही शेप करना है बर्ड को। तो मैंने ये छोटी सी बर्ड क्रिएट करी है। बस बर्ड के शेप के अकॉर्डिंग आप उसको प्रेस करते जाइए और पहले टेल को आप क्रिएट करिए, उसके बाद में हेड वाला पार्ट क्रिएट करिए। उसी तरह से बस आप प्रेस करते जाएंगे हाथ से और ये बहुत ईजिली क्रिएट हो जाता है। देखिए फ्रेंड्स, तो बर्ड हमारी क्रिएट हो गई है। अब इसके विंग्स को हम बनाएंगे, तो उसके लिए मुझे एक छोटी सी बॉल लेना है और बॉल को टू पार्ट्स में डिवाइड करके हमें कुछ लीफ जैसा शेप क्रिएट कर लेना है। तो मैंने ये शेप इसको प्रेस करके ये देखिए क्रिएट कर लिया है और दूसरा भी मैंने ऐसे क्रिएट कर लिया है प्रेस करके। अब हम इसको बर्ड के ऊपर इस तरह से स्टिक कर देंगे और इसको स्टिक करने के लिए भी हमें एडहेसिव की ज़रूरत नहीं है, ग्लू की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही हो जाएगा। उसके बाद में क्ले मॉडलिंग टूल की हेल्प से हम विंग्स पे कुछ डिटेलिंग करेंगे इस तरह से। फ्रेंड्स, अगर आपके पास इस तरह के टूल्स नहीं हैं तो आप कोई भी पॉइंटेड शार्प टूल ले सकते हैं। घर पे पड़े हुए एलिमेंट्स हमारे पास कभी-कभी होते हैं, उनकी हेल्प से भी हम इस तरह की डिटेलिंग इस पे कर सकते हैं। ये बड़ा इजी है और हमारी बर्ड बन के रेडी है। ड्राई होने से पहले ही इसे हमें फीडर पे अटैच कर देना है और उसकी बीक को भी अटैच कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हम इसको पेंट करेंगे। पेंट करने के लिए मैंने अक्रेलिक कलर्स का यूज़ किया है। ये बॉक्स है मेरे पास अक्रेलिक कलर का, इसमें टेन शेड्स होते हैं। इसको मैंने अमीनाबाद से परचेज़ किया था। ये ऑनलाइन ऑफलाइन हर तरह से बड़ी इजी तरीके से मिल जाते हैं और इसको आप किसी भी क्राफ्ट शॉप से ले सकते हैं। ये पेंट होने के बाद काफ़ी जल्दी से ड्राई भी हो जाते हैं, जबकि ऑयल पेंट्स ड्राई होने में काफ़ी समय लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे रेड और ग्रीन कॉम्बिनेशन को यूज़ किया है और बर्ड के लिए मैंने ब्लैक कलर का यूज़ किया है। तो ये बर्ड फीडर हमारा बन के रेडी है और बनने के बाद ये काफ़ी ब्यूटीफुल सा लग रहा है। इसे हम किसी भी गार्डन में प्लेस करके अपने गार्डन की ब्यूटी को एनहेंस कर सकते। तो फ्रेंड्स, इसके बाद हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट डीआईवाई की तरफ, जो है एक मिनी हट लैम्प पोस्ट। और इसको क्रिएट करने के लिए भी मैंने वायर और होम्योपैथिक की शीशी का यूज़ किया है। इस तरह की वायर स्टिक्स क्राफ्ट शॉप पे इजीली मिल जाती हैं। तो इस होम्योपैथिक शीशी पर मैंने एक ऊपर की तरफ लिड पे होल कर लिया है। होल के ऊपर मैंने ये वायर ट्विस्ट करते हुए इसको फोल्ड करते हुए इसमें अटैच कर दिया है। उसके बाद लैम्प पोस्ट में लैम्प को ऐड करने के लिए मैंने लैम्प क्रिएट किया है। ये इसमें मैंने बैटरी ऑपरेटेड छोटे से मिनी बल्ब का यूज़ किया है। आप देख सकते हैं इसको ट्विस्ट करने पे ये जलने लगता है। तो इसका वीडियो भी मेरे चैनल पर दिया हुआ है, या मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। आप देख सकते हैं कि इसको मैंने कैसे क्रिएट किया है। उसके बाद फ्रेंड्स, अपर पार्ट में मैंने क्ले को लगा दिया है, आप देख सकते हैं, और इसको कुछ कोनल शेप में मैंने लगाया है और उसके ऊपर हम कुछ डिटेलिंग करेंगे। तो डिटेलिंग करने के लिए मैंने अलग से कुछ क्ले ले ली है और मैं इसको राउंड राउंड छोटे-छोटे पीसेस में क्रिएट करके और इसको लीफ जैसा शेप इस तरह का दे दूंगी। और इसके बाद हम इसको स्टेप बाय स्टेप नीचे से ऊपर की ओर लगाते चले जाएंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, एक लीफ टाइप का पैटर्न लगाने के बाद जब हम नेक्स्ट लीफ लगाएंगे उस पैटर्न की, तो बीच में गैप हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। विदाउट गैप हमें उसको राउंड शेप में लेके ऊपर तक आना है। तो इस तरह से हम इसको करते जाएंगे। आप देख सकते हैं, ये देखिए फ्रेंड्स, इसके बाद जब हम हमारा ये पूरा ऊपर तक कंप्लीट हो जाएगा तो ऊपर वाले पार्ट को हम एक छोटी सी बॉल बनाकर उसको ऊपर अटैच कर देंगे। और इसको इन सारे पैटर्न्स को स्टिक करने में हमें किसी भी ग्लू का यूज़ नहीं करना है। बट याद रहे कि आपको पूरा पैटर्न ड्राई होने से, क्ले के ड्राई होने से पहले ही क्रिएट कर लेना है। उसके बाद हम क्ले मॉडलिंग टूल की हेल्प से कुछ डिटेलिंग कर देंगे। मैंने इसको प्रेस करके आ, कुछ डिटेलिंग करी है, जिसकी वजह से ये और भी ब्यूटीफुल लगने लगा है। तो फ्रेंड्स, हमारा ये कंप्लीट है। इसको मैंने आ, लाइट येलो कलर से, पर्ल कलर से पेंट कर दिया है और नीचे के पार्ट को मैंने ब्लैक पर्ल कलर से पेंट किया है। और यहाँ पे मैंने एक डोर का पैटर्न क्रिएट कर दिया है। इस डोर पे भी डिटेलिंग आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। देखिए लैंप्स को मैंने यहाँ पे हैंग कर दिया है और इसको भी, लैम्प को भी मैंने पर्ल ग्रीन और पिंक कलर से पेंट कर दिया है। फ्रेंड्स, ये बनने के बाद काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है और अब हम इसको आ, सेट करने के लिए इसका बेस बनाएंगे। तो बेस बनाने के लिए ये मेरे पास एक आ, व्हील टाइप का आर्टिकल था जिसके ऊपर डेकोरेट करने के लिए जो स्ट्रिप्स आती हैं, जो झंडियाँ आती हैं, और उनको रैप किया गया था। तो वो तो फिनिश हो गई और ये बच गया। तो ये पूरा प्लास्टिक का है और ब्लैक कलर का है, मैंने इसको पेंट नहीं किया है। और फ्रेंड्स, ये व्हील लुक का था तो मैंने इसमें बीच के पार्ट में, मिड पार्ट में मैंने एक पेंट के डब्बे को इंसर्ट किया। तो फ्रेंड्स, डब्बे को केवल इंसर्ट करने से काम नहीं चलेगा, इसको सेट भी करना पड़ेगा। और अच्छे से सेट करने के लिए मैंने इसमें कई सारी टूथपिक्स का यूज़ किया है। तो इसको सेट करने में मुझे काफ़ी टाइम लगा और एट लास्ट ये सेट हो गया। पेंट ड्राई हो चुका था तो मैंने उसको रिमूव नहीं किया है और रिमूव ये होता भी नहीं क्योंकि हमें इसे डिस्प्ले नहीं करना है, इसलिए इसको हटाने की ज़रूरत भी नहीं है। तो फ्रेंड्स, इसके ऊपर मैंने कुछ एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग करी है और उसके लिए मैंने ग्रीन और रेड कलर का यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स, ये एब्स्ट्रैक्ट फ्लोरल दिखने वाली पेंटिंग काफ़ी ब्यूटीफुल लग रही है और ब्लैक कलर को अच्छे से कॉम्प्लीमेंट भी कर रही है। तो बस इस तरह से कम्प्लीटली हमारा बेस बनकर रेडी है। तो हमारा मिनी हट लैम्प पोस्ट बनकर रेडी है, तैयार है और ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है, आप देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, इस लैम्प पोस्ट की सबसे अच्छी बात ये है कि ये जलता भी है और अभी मैं इसको जब गार्डन में प्लेस करूँगी तो इसको जलाऊँगी, आप देखेंगे। इसके बाद नेक्स्ट डीआईवाई पे हम आते हैं। ये भी लैम्प पोस्ट है, ये भी मिनी लैम्प पोस्ट की तरह मैंने बनाया है। तो फ्रेंड्स, इसमें बल्ब को शो करने के लिए मैंने मार्बल का यूज़ किया है और ये भी देखने में काफ़ी ब्यूटीफुल लगता है। इसको भी आप मिनिएचर गार्डन की ब्यूटी को इन्हेंस करने में यूज़ कर सकते हैं। इसको मैंने अपने GANESHA GARDEN में प्लेस किया है, अभी आप देखेंगे। तो नेक्स्ट डीआईवाई की तरफ मूव करते हैं। ये कुछ इन्वर्टर में यूज़ होने वाले एलिमेंट्स हैं जो मेरे पास पड़े हुए थे, तो मैंने इनको सिटिंग एरिया में यूज़ किया है और चेयर की तरह यूज़ किया है। तो इसको आ, पेंट करने के लिए मैंने स्प्रे पेंट का यूज़ किया है। ये गोल्डन कलर का स्प्रे पेंट है, इसको मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया था और इसको ऑफलाइन भी आप परचेज़ कर सकते हैं। तो इसको मैंने गोल्डन स्प्रे कलर से पेंट कर दिया है और ये काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है। टेबल को मैंने कार्डबोर्ड और क्ले से बनाया है, नीचे क्ले लगाई है और ऊपर कार्डबोर्ड है वाइट कलर का। इसको भी मैंने पर्ल कलर से अपर साइड को पेंट किया है और ये भी काफ़ी ब्यूटीफुल लग रही है। तो फ्रेंड्स, मैंने अपने गार्डन को कुछ विंटेज लुक देने का एफर्ट किया है। उसके लिए मेरे अकॉर्डिंग ये काफ़ी ब्यूटीफुल सिटिंग एरिया में चेयर और टेबल का काम करेंगे। फ्रेंड्स, नेक्स्ट डीआईवाई है हमारा ये रिंग में बैठी हुई बर्ड, जिसको मैंने, मेरे पास एक रिंग था जो की रिंग का रिंग है और इस रिंग में मैंने बर्ड को प्लेस कर दिया है। तो फ्रेंड्स, इस रिंग बर्ड को हम लीफलेस ट्री में हैंग करेंगे। फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट डीआईवाई है ये स्विंग, जो कि काफ़ी ब्यूटीफुल है। इसको मैंने काफ़ी पहले बनाया था, लेकिन मैंने कैसे बनाया था मैं आपको बता दे रही हूँ। इस फ्रेंड्स, इस तरह का हमें रेक्टेंगुलर शेप में एक कार्डबोर्ड का बॉक्स लेना है। उसके बाद हमें सीमेंट का पेस्ट बना लेना है। उसकी कंसिस्टेंसी कुछ टूथपेस्ट जैसी ही रहेगी। कार्डबोर्ड बॉक्स में हेयर बैंड को फिक्स करते हुए हमें सीमेंट के पेस्ट को फिल कर देना है। तो फ्रेंड्स, जब तक हमारी सीमेंट ड्राई हो रही है तब तक हमें इस तरह के रोज़ फ्लावर्स को क्रिएट कर लेना है। तो फ्रेंड्स, इस तरह के फ्लावर्स को क्रिएट करना काफ़ी इजी होता है, बट अगर आप नहीं जानते कि इसे कैसे क्रिएट किया जाए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, मैं इसे, इसके लिए एक अलग से वीडियो क्रिएट कर दूँगी। जब कार्डबोर्ड के अंदर की सीमेंट ड्राई हो जाए तो कार्डबोर्ड को रिमूव कर देना है। उसके बाद हम इस हेयर बैंड के ऊपर जितने भी हमारे रोज़ हैं उनको स्टिक कर देंगे। रोज़ को स्टिक करने के लिए आप चाहें तो क्ले का यूज़ भी कर सकते हैं और चाहे तो सिलिकॉन ग्लू का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद स्विंग को हमें क्रिएट करने के लिए एक प्लाई की चिप चाहिए होगी और उसको हमें वायर से टाई कर देना है। तो इस तरह मैंने इसको ऊपर की तरफ टाई कर दिया है और इसके बाद हमें इसको डेकोरेट करने के लिए कुछ रोज़ और आर्टिफिशियल क्रीपर का यूज़ करना है। तो इस तरह से हमारा ऑलमोस्ट कंप्लीट गार्डन तैयार है। जितनी भी ब्यूटीफुल चीज़ें हमने क्रिएट की थी वो आपको गार्डन में दिख रही होंगी। तो ये काफ़ी ब्यूटीफुल लग रही हैं सेट होने के बाद, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो के स्टार्टिंग में आपने इसका डे लुक देखा था, अब लास्ट में आप इसका नाइट लुक देख सकते हैं। ये काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहे हैं और जितनी भी लाइट इफ़ेक्ट वाली चीज़ें थी मैंने इनको प्लेस किया है और एक्टिव करके भी दिखाया है। तो ये काफ़ी ब्यूटीफुल है। तो फ्रेंड्स, देखिए कैसे रिद्धि सिद्धि बुद्धि के देवता गणेश जी अपने अध्ययन में मग्न हैं, लीन हैं और हमें भी प्रेरित करते हैं कि हमें भी एकाग्रचित होकर यानी कंसंट्रेट करके अपने कार्य को करना चाहिए। फ्रेंड्स, वैसे तो मेकिंग से रिलेटेड मैंने सारे स्टेप्स को इस वीडियो में कवर किया है और वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, बट कोई स्टेप अगर स्किप हो गया हो और आपको ना क्लियर हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं।
मैं ज़रूर उसको रिप्लाई करूँगी। तो फ्रेंड्स, मेरा ये एफ़र्ट आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो hit the like button and if you are new to channel please subscribe it and don't forget to press the bell icon for notification. Thanks for watching friends. Bye. Take care.